हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है divide and find the quotient and the remainder. आज हम बिल्कुल इजी वे में सीखेंगे हम Divide कैसे कर सकते हैं, बिल्कुल बेसिक से, ठीक है। तो हमें Divide करना सिक्स फोर फाइव सिक्स को किससे, ट्वेल्व से। बट ट्वेल्व से मुझे Divide करना सिक्स फोर फाइव सिक्स को। अब देखो हमारे पास क्या है, टू डिजिट नंबर है भाई, ट्वेल्व तो टू डिजिट नंबर होता है, तो टू डिजिट लेंगे सिक्सटी फोर। अब मुझे देखना क्या ट्वेल्व की टेबल आपकी सिक्सटी फोर में जाती है या ट्वेल्व की टेबल हमें सिक्सटी फोर तो कोई नंबर आता सिक्सटी फोर आता है ट्वेल्व की टेबल में, ये हमें देखना। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें ट्वेल्व की टेबल अच्छी तरह आनी चाहिए। भाई अगर आप देखेंगे ट्वेल्व वन जो हमारा कितना होता है, ट्वेल्व होता है। ट्वेल्व टू जो हमारा कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है। ट्वेल्व थ्री जो हमारा थर्टी सिक्स होता है। ट्वेल्व फोर जो फोर्टी एट होता है। ट्वेल्व फाइव जो सिक्सटी और ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू। भाई सिक्सटी फोर तो हमारी टेबल में आ ही नहीं रहा। अब क्या होगा, पर ये सिक्सटी फोर आ कहाँ रहा, सिक्सटी फोर आ रहा सिक्सटी और सेवेंटी के बीच। ओके, तो हम क्या करेंगे, सेवेंटी टू तो हम लिख नहीं सकते, ग्रेटर हम Divide में कभी नहीं लिखेंगे। तो हम क्या देखेंगे, इसकी जो नियरेस्ट आ रहा है वो क्या आ रहा, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी आ रहा, तो फाइव टाइम जा रहा कि नहीं जा रहा, तो ट्वेल्व फाइव जा हमारा कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। ओके, इस फोर को माइनस, अब यहाँ पे माइनस होता भाई, तो माइनस करोगे तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा। अब फोर तो छोटा है ट्वेल्व से, तो हम इसके लिए क्या लेंगे, ऊपर से एक डिजिट ले लेंगे फाइव को। अब ये हो गया फोर्टी फाइव। अगेन हम देखेंगे क्या ट्वेल्व की टेबल में फोर्टी फाइव आता है, तो देखो ट्वेल्व टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, बिल्कुल नहीं आ रहा। तो फोर्टी फाइव इन दो नंबर के बीच में आ रहा है, थर्टी सिक्स और फोर्टी एट के। अगेन हमने कहा ग्रेटर तो हम लिख नहीं सकते भाई, फोर्टी एट लिखेंगे तो माइनस नहीं होगा, तो हम क्या कहेंगे, इसका छोटा वाला पहले क्या आ रहा है, थर्टी सिक्स आ रहा है, कितने टाइम जा रहा है, थ्री टाइम, ट्वेल्व थ्री जाना थर्टी सिक्स, यहाँ पे फिर माइनस कर देंगे भाई, ये तो फाइव है, ये सिक्स है, यहाँ से कह रहा है ये हो जाएगा फिफ्टीन, ये तो थ्री हो गए, फिर फिफ्टीन में सिक्स गए, यहाँ नाइन, ये थ्री में थ्री गए जीरो, ये नंबर हमारा बच रखा, ये आ जाएगा यहाँ। अब क्या ट्वेल्व की टेबल में नाइन्टी सिक्स आता है, तो ये हम देखेंगे ट्वेल्व सेवन जा कितना होता है, एट्टी फोर होता है, और ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, बिल्कुल ट्वेल्व एट जा हमारा कितना आ रहा है, नाइन्टी सिक्स आ रहा है, तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, हमारा रिमाइंडर जीरो है। हमें क्या रहा था, फाइंड द क्वांटेंट, क्वांटेंट हमारा ये होता है, क्वांटेंट हमारा क्या है, क्वांटेंट हमारा फाइव हंड्रेड थर्टी एट है, और रिमाइंडर आर फोर रिमाइंडर कितना है, जीरो है। ओके, तो इस ढंग से हम Divide कर सकते हैं। अब देखो सेवन नाइन जीरो थ्री को Divide करना मुझे किससे, थर्टीन से। अगेन थर्टीन से Divide करना मुझे सेवन नाइन ज़ीरो थ्री को। भाई इसके लिए आपको थर्टीन की टेबल अच्छी तरह आनी चाहिए। क्या आप देखो टू डिजिट नंबर है थर्टीन, यहाँ सेवेंटी नाइन, क्या सेवेंटी नाइन थर्टीन की टेबल में आता है? इसके लिए थर्टीन वन जा कितना होता है हमारा, थर्टीन होता है। थर्टीन टू जा कितना होता है, ट्वेंटी सिक्स। थर्टीन थ्री जा हमारा हो जाता है थर्टी नाइन। थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू। थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव। थर्टीन सिक्स जा कितना हो जाएगा <clears throat> सेवेंटी एट। और थर्टीन सेवन जा हमारा होता है नाइन्टी वन। भाई यहाँ तो सेवेंटी नाइन कहीं भी नहीं आ रहा हमारी टेबल में। सेवेंटी नाइन आ कहाँ रहा? सेवेंटी नाइन आ रहा है हमारा सेवेंटी एट और नाइन्टी वन के बीच में। भाई नाइन्टी वन तो हम लिख नहीं सकते, अगर हम नाइन्टी वन लिख देंगे तो माइनस नहीं होगा। तो हम क्या उससे पहले जो नंबर आ रहा है सिक्स टाइम क्या आ रहा है, सेवेंटी एट आ रहा, तो सिक्स टाइम सेवेंटी एट कर देंगे भाई, माइनस कर दो, नाइन में से एट गए वन बचेगा। भाई इस जीरो को ले लो यहाँ, यहाँ तो भाई टेन ही हो रहा है, ये तो थर्टीन है। जब हमने जीरो नीचे लिया तो हमारा कितना हो रहा, टेन हो रहा, लेकिन यहाँ हमें थर्टीन से देना, टेन तो छोट हो गया, तो हम क्या करेंगे इस थ्री, लेकिन इस थ्री को नीचे लेने से पहले यहाँ एक जीरो बढ़ा देंगे। एक चीज़ आप ध्यान रखना, जब हम डायरेक्ट ऊपर से टू डिजिट नीचे लेते हैं, जैसे हमने एक तो जीरो ले लिया था, अब मुझे थ्री की जरूरत पड़े, it mean two digit one और टू, तो यहाँ क्या बढ़ेगा, जीरो बढ़ेगा। जब हम डायरेक्ट ऊपर से दो डिजिट एक साथ नीचे लेंगे, जैसे हम यहाँ पे ले रहे हैं, एक हमने जीरो ले ले, एक हम थ्री ले रहे, तो यहाँ पे क्या हो गया, जीरो बढ़ा दिया हमने ऊपर, क्वांटेंट में क्या बढ़ जाएगा, जीरो बढ़ जाएगा। अब थर्टीन की टेबल वन हंड्रेड थ्री तक बोल ले भाई, तो थर्टीन एट जा कितना होता है, वन हंड्रेड फोर होता भाई, ये तो ग्रेटर हो जाएगा, तो नियरेस्ट क्या आ रहा, सेवन टाइम नाइन्टी वन हो रहा, थ्री में से वन गया टू, टेन में से नाइन गए वन। अब भाई ये ट्वेल्व तो छोटा है यहाँ थर्टीन से, ठीक है, इसको हम कहते हैं रिमाइंडर। भाई एक तरह से हम इसको यहाँ तो रिमाइंडर पूछा तो ये रिमाइंडर हो गया, अगर हमें आगे करना होता तो यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, डेसिमल लगाते हैं, यहाँ जीरो बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ हमें रिमाइंडर पूछ रहा तो हमारा रिमाइंडर, तो देखो quotient Q for quotient six zero seven है और रिमाइंडर are four remainder कितना है, ट्वेल्व हमारा रिमाइंडर हो गया। ओके, अब नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, क्या बोलना हमारा भाई नाइनटीन, भाई नाइनटीन से Divide करना है किसको, नाइन फोर फाइव सिक्स। भाई नाइनटीन की टेबल आपको अच्छी तरह आनी चाहिए, तब जाके हमें पता लगेगा कि नाइन्टी फोर क्या नाइनटीन की टेबल में आता है। तो अगर आप नाइनटीन की टेबल बोलोगे ना तो नाइनटीन वन जा कितना होता है भाई, नाइनटीन होता, नाइनटीन टू जा कितना होता है, थर्टी एट होता है, नाइनटीन थ्री जा हमारा फिफ्टी सेवन होता है, नाइनटीन फोर जा हमारा कितना हो जाता है, सेवेंटी सिक्स होता है, नाइनटीन फाइव जा हमारा नाइन्टी फाइव होता है, और यहाँ है नाइन्टी फोर। भाई तो ये तो हम लिख ही नहीं सकते, ग्रेटर हो जाएगा, तो फोर टाइम जाएगा nine, four time seventy six, भाई यहाँ से कैरी यहाँ आ जाएगी, कितना हो गया? फोर्टीन। फोर्टीन में से सिक्स जाएगा, एट बचता है। यहाँ एट बच गए क्योंकि एक कैरी यहाँ चले गए, एट में सेवन गए वन, भाई एटीन तो छोटा है किससे? नाइनटीन से, तो ये फाइव हम यहाँ लेंगे, ये हो गए वन एट्टी फाइव। अब क्या नाइनटीन की टेबल वन एट्टी फाइव में जाती है? तो नाइनटीन सिक्स जा हमारा कितना होता है? वन हंड्रेड फोर्टीन होता है। नाइनटीन सेवन जा हमारा वन थर्टी थ्री होता है। नाइनटीन एट जा हमारा कितना हो जाता है? वन फिफ्टी टू होता है। नाइनटीन नाइन जा हमारा वन एट्टी वन होता है और नाइनटीन टेन जा हमारा कितना होता है? वन नाइन्टी होता है। भाई वन एट्टी फाइव कहीं नहीं आ रहा, पर आ रहा है इन दोनों के बीच, तो वन नाइन्टी तो लिख नहीं सकते, ग्रेटर हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे? नाइनटीन नाइन जा नाइनटीन नाइन जा वन सेवेंटी वन हो जाएगा। फाइव में से वन गए, माइनस कर दो भाई फोर, एट में सेवन गए वन, ये हमारा सिक्स बचा हुआ क्योंकि छोटा है नाइनटीन, ये सिक्स यहाँ आ जाएगा। वन फोर्टी सिक्स, क्या वन फोर्टी सिक्स आ रहा भाई? क्या हमें कहीं वन फोर्टी सिक्स दिखाई दे रहा? बिल्कुल नहीं दिखा था। वन थर्टी थ्री है, फिर वन फिफ्टी टू है, तो वन फोर्टी सिक्स इन दोनों के बीच आ रहा भाई। ठीक है, it means हम इसको ग्रेटर तो लिख नहीं सकते वन फिफ्टी टू, क्या लिखेंगे? Seven time, one hundred seven time देखेंगे, वन हंड्रेड कितना आ रहा? Thirty three, one hundred thirty three, six में थ्री गया थ्री, फोर में थ्री गए वन, भाई ये रिमाइंडर क्योंकि थर्टीन छोटा है किससे? नाइनटीन से, तो क्वांटेंट हम देखेंगे फोर नाइन्टी सेवन है और रिमाइंडर हमारा आ गया थर्टीन, तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देखो नेक्स्ट देखेंगे nine three one five, nine thousand three hundred fifteen को हम Divide करेंगे किससे? सिक्सटीन से। भाई सिक्सटीन से Divide करेंगे नाइन थ्री वन फाइव, भाई मुझे सिक्सटीन की टेबल कहाँ तक बोलनी? नाइन्टी थ्री तक बोलनी। अगर आपको सिक्सटीन की टेबल आती होगी तो आपको मालूम होना चाहिए सिक्सटीन फाइव जो कितना होता है? एट्टी होता है। देखो सिक्सटीन फाइव जो हमारा होता है एट्टी, अगर आपको टेबल आती है, और सिक्सटीन सिक्स जो होता है नाइन्टी सिक्स, भाई यहाँ तो नाइन्टी थ्री है, तो सिक्सटीन फाइव जो कितना हो जाएगा? एट्टी लिखना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि नाइन्टी सिक्स तो लिख नहीं सकते, ग्रेटर हो जाएगा। ओके, तो एट्टी, थ्री में जीरो गए थ्री, नाइन में से एट गए वन, अब ये वन यहाँ लेंगे भाई, कितना हो जाएगा? वन थर्टी वन। अब सिक्सटीन की टेबल में क्या हमारा वन थर्टी वन आता है, तो ये हम देखेंगे भाई सिक्सटीन, सिक्सटीन सेवन अगर हम देखेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेल्व होता है, सिक्सटीन एट जो हमारा होता है one hundred twenty eight, sixteen nine जो हमारा होता है वन फोर्टी फोर, भाई वन थर्टी वन तो कहीं आ ही नहीं रहा, तो सिक्सटीन एट जा, सिक्सटीन यहाँ पे भी फाइव यहाँ है, सिक्सटीन एट जा हमारा हो जाएगा वन ट्वेंटी एट, इलेवन यहाँ से कह रही यहाँ जाएगी, इलेवन में से एट गए कितना बचेगा? थ्री बचेगा, यहाँ टू, यहाँ जीरो, ये जीरो, ये फाइव आ जाएगा। सिक्सटीन टू जा कितना होता है भाई? थर्टी टू होता है।
फाइव में से टू गए, कितना बचेगा? थ्री बचेगा। अब देखो भाई हमारा क्वांटेंट जो आ रहा है, क्वांटेंट इक्वल टू हमारा फाइव एट्टी टू आ रहा है और रिमाइंडर हमारा आ रहा थ्री। तो इस ढंग से हम डिवाइड्स को कर सकते हैं। ओके।